पारकोर वसस पुलिस एक बार एक गव में एक आराई वो एक घर के बाहरा कर रुकी उसमें से एक SI अपने परिवार के साथ उत्रा उसके पत्नी और बेटा भी था बाद में SI थाना पोहुंचा जानकी राम जानते हो तुमारा यहां तबादला क्यों कराया है इस गाव में दिन राच चोरियां हो रही है चोर एक ही है पर सुना है कि वो घर दिवार सब फानता हुआ तेजी से गायब हो जाता है उसे किसी तरफ पकड़ना होगा जानकी राम ने ठीक है कहकर SP को सल्यूट किया जानकी राम के बेटे का नाम था पार्थो वो एक दिन स्कूल जा रहा था कि उसे आवाज सुनाई दी चोर चोर पकड़ो पकड़ो चोर चोर देखा तो कुछ लोग एक के पीछे भाग रहे थे वो बहुत तेजी से एक दिवार पर चड़ा कूटकर लोटते हुए फिर उठा भागा और फरार हो गया लोग दिवार तक आकर उसे चड़ने की कोशिश करते हुए चोर चोर पकड़ो पकड़ो कहकर चिला रहे थे ये सब पार्थो ने अपने मोबैल में रेकॉर्ड किया बाद में घर पर उसने अपने पिताजी को वो सब दिखाया यही है वो चोर जिसकी मुझे तलाश है पर वो इतनी तेजी से भाग कैसे रहा है मेरे समझ में कुछ नहीं आ रहा देखा पापा आप मुझे डानते थे ना कि मुझे सेलफोन किसलिए चाहिए अब देखा ये कितना काम आया किसी भी वस्तु का सही इस्तिमाल करना चाहिए मैं वही कर रहा हूं पापा पार्थो की बात सुनकर जान की राम वेरी गुड बेटा, यू आर स्मार्ट पापा आपसे एक और बात कहनी है जानते हूं वह चोर इतना देश कैसे जाता है इस कला को पार्कॉर कहते है पार्कॉर मतलब क्या है पार्कॉर एक खेल है क्रिकेट, फुटबॉल, वालीबॉल, रानिंग, स्विमिंग की तरह ये भी खेल है लेकिन बहुत खतना के विदेशों में ये बहुत प्रोचलित है इसे देखकर लगता है कि ये पार्कॉरिंग कही सीकर चोरी करने के लिए उपियो कर रहा है ये सुनकर जानकी राम सोच में पड़ गया वो तुरंट पोली स्टेशन गया वहाँ से हेटकॉर्टर्स फोन लगाया हलो, एसा ही जानकी राम स्पीकिंग मुझे सीटी में पार्कॉर ट्रेनिंग देने वालों का लिस्ट चाहिए बहुत अर्जंट है कहकर फोन पर कुछ और हिदायतें देने लगा अगले दिन एक विदेशी स्टेशन आया सर, क्या आप जानकी राम है मेरा नाम रिचर्ट सन्हाए मैं सिटी में पार्कॉर ट्रेनर हूँ हेटकॉर्टस में मुझे आप से मिलने को कहा है ये लीजे अब तक मेरे पास सीखे हुए स्टुडेंस का डीटेश कहकर एक फाइल दिया जानकी राम उतावला होकर वो फाइल देख रहा था कि उसकी नजर एक फोटो पर पड़ी Richardson, he is the thief I am sure, वो फोटो देखकर Richardson Oh my god, I can't believe it His name is Hemant ये मेरा best student है But I am sad कि वो चोर बन गया है I am very sorry sir कि मैंने ऐसे व्यक्ति को ट्रेंड किया है It's okay, उसे किसी तरह पकड़ना होगा नहीं तो इस गाउं के लोगों की परिशानी कम नहीं होगी समझ में नहीं आता कि क्या करूँ I have an idea उसे पकड़ना is not easy एक काम खीजिए आप भी मुझसे पारकॉर सीखें तब उसे पकड़ना will be easy यूँ जानकी राम रिचर्टसन से ट्रेंडिंग लेने लगा एक दिन जानकी राम बैंक के सामने बैक पर जा रहा तब ही बैंक में चोरी करके हेमन तेजी से भाग रहा था चोर चोर चिलाते हुए उसके पीछे भाग रहे थे जानकी राम उसका पीछा करने लगा वो दिवार फांदा तो जानकी राम भी दिवार फांदा वो छट पर चड़ कर भागने लगा तो जानकी राम भी छट पर चड़ कर भागने लगा यूँ उसका पीछा करने लगा तबी से स्कूल से लोट रहे पार्थों को दोनों दिखाई दिये तब उसने अपने हाथ में पकड़े केले के छिलके को फेका चोर ने उस पर पैर रखा और फिसल कर गिर गया जानकी राम ने हेमत को पकड़ लिया गांवालों ने आकर हेमत की खूब धुनाई की रुकिये रुकिये शान्त हो जाएए पुलिस को अपना काम करने दें क्यों हेमत शौक के लिए सीखे कला को यूँ गलत इस्तमाल करते हो शर्म नहीं आती चलो पुलिस टेशन यू हेमत गिरफतार हुआ जानकी राम को एस्पी ने मेडल से सम्मानित किया तो जो भी कला हम सीखें उसे चार लोगों को सिखाना चाहिए उसे समाज के हिट के लिए प्रयोग करना चाहिए पर उसे गलत काम के लिए प्रयोग करना पाप है गलती करेंगे तो सजा तो मिलेगी ही कैसी है ये कहानी JCB एक गौँ में पपु नाम का एक मोटा व्यक्ती रहता था उसके पिताजी का नाम था दयानन उसकी बहन थी चान्नी चान्नी की शादी की उमर हो चली थी दयानन के पास एक JCB था उस JCB से पत्थर अटाना मिटी खोदना ऐसे बहुत सारे काम करके कॉंट्राक्टर से पैसे लेकर घर चलाता रहता था पपु कोई भी काम नहीं करता पर टटकर खाता था दिन राज सोता भी रहता था उपर से दिन में नीन में भी खाने के ही सपने देखता रहता था और उसके लिए बेचेन रहता था एक दिन, दिन में सोते हुए पप्पू, नीन में दो चाहिए, एक बस नहीं होगा भाया पैसे हैं, पहले दो तो सही बोला तो है, समझ में नहीं आता पहले दो देना, कहतो रहाँ कि एक काफी नहीं है ये देखकर ये नीन में भी पेचेन रहता है ये क्या, दो दो की रत लगा रखिये उसे सपने में भी चिकन और मटन के अलावा और कुछ नहीं आता है ठेहरो, अभी पता चलेगा कि उसने सपने में क्या देखा है, कहकर उसके मुँ में पानी फेंका पप्पु हडवड़ा कर उठा तुम ये दो-दो क्या कह रहे थे क्या है वो वो, वो सपना देखा कि मैं होटल में जा रहा हूँ वो मुझे एक चिकन ब्रियानी दे रहा था मैंने उसे दो मांगा पर बहुत मिनतें करने पर भी वो दो नहीं दे रहा था इसलिए मुझे गुस्सा आया पर ये क्या मां तुम तो बना कर देती नहीं सपने में भी खाने नहीं देती हट, कहकर फिर सो गया एक दिन द्यानन बेटा पपु मेरी उमर हो गई है अब मैं रिटेर्मेंट लेता हूँ अपने जेसीवी को तुम ही को चला कर परिवार की देखबाल करना होगा कॉंट्रैक्टर को बड़े मुश्किल से मनाया है चानी की शादी की जिमेदारी भी अब तुमारी है, अब तुम मना मत करना बेटे पपु ने मन मार कर सहमती दे दी पपु अगले दिन जेसीवी लेकर कॉंट्रैक्टर के पास गया अरे आओ भई आओ पपु तुमारे पिता जी तुमारी खूब तारीफ कर रहे थे जाओ उन पत्थरों को हटा कर उस एरिया को साफ करो पपु जेसीवी से उस एरिया को साफ करने लगा दुपैर हुई तो बहुत भूक लगी तो वो जो घर से खाना लाया था उसे खाया पपु अपने आप से खाने के बाद मुझे नींद आती है अब काम के समय सोना तो गलत है पर यदि मैं दो घंटे नहीं सोया तो मेरी बॉड़ी सेट नहीं होगी कोई उपाय सोचना होगा अरे हाँ आइडिया जेसी भी बकेट को बहुत उपर उठाया फिर उस पर चड़ कर इधर उधर देखा और उसमें लेट कर सो गया शाम को कॉंट्राक्टर के पास आया क्यों भई पपू दोपेर से दिखाई नहीं दिये कहां गये मैं तुम्हारे नीन के बारे में सब जानता हूँ ऐसे हरकतें करोगे तो तुम्हें नौकरी से निकाल दूँगा याद रखना रह ऐसे बात नहीं है सर मैं सोया नहीं मुझे नीन आने लगी तो मैं चाई पीने चला गया था बस शायद आपने उस समय देखा होगा मेरा विश्वास करें एक दिन पपू यूँ ही JCB पर सो रहा था वहाँ नीचे कॉंट्राक्टर ऐसे इसे बात कर रहा था क्यों भई कॉंट्राक्टर तुमने लाइसेंस कुछ और के लिए लिया और काम कुछ और कर रहे हो तुम सोचते हो कि ये बात मैं नहीं जानता चुपचाप मेरा हिस्सा दोगे तो बात को यहीं पर रफा दफा कर दूँगा तभी पपू सपना देख रहा था कि वो होटल में चिकन बियानी खा रहा है और किसी के साथ बहस कर रहा है वो नीन में मैं भी तुमारे बारे में जानता हूँ क्या मैं नहीं जानता कि तुम कितना खाते हो सिर्फ तुम खाओगे हम नहीं खा सकते तुमने क्या खाया? कितना खाया? मैंने सब फोन में रेकॉर्ड किया है देखोगे? ये बात सुनकर ऐसा ही काम गया काईकर मैं तुम्हारे हाथ जोडता हूँ उस वीडियो को मीडिया में मत देना अब मैं जिन्दिगी में कभी तुम्हें दिखाई नहीं दूँगा कहे कर वहां से डर कर भाग गया बाद में कॉंट्रेक्टर शाबाश पपू तुम्हारे नीन में बड़़डाने के वज़े से आज मैं बच गया अब से तुम्हें कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है तुम पेट भरके खाओ और जेसी भी में सो जाओ हर महिने तुम्हें तनखा पक्का मिलेगा ये बात सुनकर पपू बहुत खुश हुआ एक दिन पपू ने डट कर खाया और जेसी भी में लेट कर सो गया अरे यार बड़े महने से चोरी की है पुलिस हमारे तलाश में घूम रहे है पकड़े गे तो मरेंगे कुछ दिनों के लिए इसे कहीं पर छुपाना होगा जेसी भी में सो रहे पपू को सपना आया कि किसी ने उसके बिर्यानी को छुपाया है ए तुम कहीं भी छुपाओ पर वो सब मेरा ही है चुपचाप मुझे दे दो ये बात सुनकर चोर घबरा गए पपू बिर्यानी को याद करते हुए क्यों रे तुम लोग क्या सोच रहे हो क्या मैं नहीं जानता कि तुम इसे कहां से लाये हो कहीं भी छुपादो मैं सुनकर ढून लूँगा मेरा हिसा मुझे दे कर जाओ 50-50 तुम लोग आधा लो और मेरा आधा मुझे दे कर जाओ बाप रे ये कौन है दिख नहीं रहा है पर हमारे बारे में इसे पूरी जानकारी है चोरी के माल में इसे आदा हिसा नहीं दिया तो हम मुसिबत में पढ़ सकते हैं खीक है भई आपका हिसा यहीं रख कर जा रहे है कहकर उसे रख कर वहां से भाग निकले सिवेरा होते ही पपु जेसी भी से उत्रा वहां उसे सोने के संदूग दिखाई दिये से करूँ थाइंक यू गाड कहकर वह सोने के संदूग लेकर चला गया बाद में चान्नी की शादी बड़े धूमधाम से हुई वह देख कर सब खुश हुए तो कभी कभी किसी की कमजोरी उसका बल भी बन सकता है कैसी लगी यह कहानी